नमस्कार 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 दोस्तों, मैं niklesh Jain Hindi ChessBase India channel पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। दोस्तों, एम चैस रैपिड टूर्नामेंट के सेमीफाइनल में कल रात मुकाबले खेले गए और परिणाम कुछ इस तरह से आए कि Magnus Carlsen अब इस बार फाइनल नहीं खेलेंगे, Duda से वो हार करके बाहर हो गए हैं, जबकि मामेदरोव ने रिचर्ड रापोर्ट को हरा करके बाहर कर दिया है और अब Duda और मामेदरोव के बीच जो है फाइनल मुकाबला खेला जाएगा। Magnus Carlsen Duda से तीन एक से हारे, लेकिन उनकी हार की जो मुख्य भूमिका बांधी वो बांधी इस गेम ने, जो इस समय मैं आपके आ, को दिखाने जा रहा हूँ। इस गेम में हारने के बाद जो है Magnus Carlsen इससे लास्ट तक, अंतिम राउंड, अंतिम मुकाबले तक जो है उबर नहीं पाए। तो आइए देखते हैं क्या कुछ हुआ इस मुकाबले में। मुकाबला अट्ठासी चालों तक चला है, अट्ठासी मूव्स। तो मैं आपको पूरा गेम तो नहीं दिखा पाऊंगा, मैं लिंक नीचे दे दे रहा हूं तो आप पूरा गेम वहां से देख सकते हो। मैं आपको मेन क्रूशियल मोमेंट दिखाने जा रहा हूं जिससे गेम बदला। अड़तीस चालें हो चुकी थी और अड़तीसवीं चाल में Magnus Carlsen ने किंग डी सेवन खेला था और ऑफर किया था कि अगर आपको एफ फाइव का बिशप मारने का मन करे तो मार लीजिए, और Duda ने बोला कि ठीक है हम मार लेते हैं, और ये मारना जो था वो ब्लंडर थी। यहाँ पे इसकी जगह क्वीन जी फाइव अगर करके खेलते तो मैच जो है वो बराबर यहाँ पर चलता, कोई दिक्कत नहीं होती, लगभग बराबरी का मैच रहता। जैसे ही Duda ने रुक इंटू एफ फाइव मारा, अब यहाँ पर Magnus Carlsen ने क्वीन एच वन चेक दी। आप क्वीन ई वन तो बीच में आ नहीं सकते वरना जो है वो चेकमेट हो जाएगी। तो उन्होंने खेला यहाँ पर बिशप ई वन और अब Magnus Carlsen खेलते हैं रुक ई फोर, और ऐसा लगा कि ये तो मैच इनके पाले में आ गया, अभी तो चेकमेट बैक रैंक से लगी हुई है। Rook into D five only move थी यहाँ पर Duda Duda की तरफ से, और अब Magnus Carlsen की चाल थी। तो अब आप लोग पॉज करिए और सोचिए कि आप ब्लैक से यहाँ पर क्या खेलोगे, और हो सकता है कि आपको सही जवाब मिल जाए। यहाँ पर खेलना चाहिए था किंग सी सिक्स, और अगर किंग सी सिक्स आता तो उसके बाद यहाँ पर queen into E four only move है, क्योंकि वैसे भी रुक मर रहा है और बैक रैंक का प्रॉब्लम लगा हुआ है ई वन पे, बिशप मर रहा था, वरना queen E four rook D one इस तरह से मैच होता है। लेकिन ये डेफिनेटली प्लस है ब्लैक पीसेस मतलब कार्लसन के लिए। लेकिन कार्लसन ने यहाँ पे एक ऐसी चाल खेली जो उन्होंने सोचा नहीं था कि वहाँ पर ट्रैप में फंस जाएंगे। उन्होंने खेला यहाँ पर किंग ई सिक्स और ये बहुत बड़ी ब्लंडर थी। अब फिर से पॉज कर लीजिए और सोचिए कि यहाँ पर वाइट से ऐसी क्या चाल आप चलें कि हारा हारी बाजी जो है वो जीत में बदल जाए। यहाँ पर मूव आया Duda का क्वीन बी थ्री। अब प्रॉब्लम ये है कि आप चाहे रुक इंटू ई वन मारें तो भी यहाँ पर रुक डी वन है, और अगर आप क्वीन इंटू ई वन मारें तो भी यहाँ पर रुक डी वन है। तो ये तो मैच में हुआ। तो लेकिन अगर यहाँ पे रुक इंटू ई वन मारेंगे तो क्या प्रॉब्लम है, रुक डी वन के बाद आप आप कहीं पे भी जाइए, अगर आप ई सेवन जाते हैं, मान लीजिए यहाँ पे आप किंग को ई सेवन, यहाँ तो आप जा नहीं सकते इस पूरी फाइल में। अब गिने चुने स्क्वायर हैं, ये इतने ही स्क्वायर हैं गिने चुने, इसमें आप ई फाइव, ई सेवन और एफ सिक्स जाते हैं तो चेक आकर के सी थ्री से या बी फोर से ये हाथी पे डबल अटैक आएगा और हाथी मर जाएगा।
आप एफ सेवन जा नहीं सकते यहाँ पर, और अगर आप एफ फाइव जाते हैं, मान लीजिए कि किंग एफ फाइव खेला तो क्वीन सी टू चेक है, यहाँ पर वही प्रॉब्लम है, कहीं भी शिफ्ट होंगे तो रुक मर जाएगा चेक देके डार्क स्क्वायर पे। तो फॉर एग्जांपल क्वीन ई फोर आते हैं तो क्वीन एफ टू के बाद गेम खत्म, मतलब वो चेक देके एक्चुअली में रुक जो है वो मरना ही मरना है, और ये हो रहा था। तो after queen B three Magnus Carlsen को रियलाइज हो गया कि ये तो बाजी फंस गई। उन्होंने क्वीन इंटू ई वन खेला, रुक डी वन आया, किंग ई सेवन गए यहाँ पर। सो नाउ यहाँ पर क्वीन uh, उन्होंने खेला डी फाइव, तो now queen E two, queen को बचा लिया। तो नाउ रुक सी वन यहाँ पर, और क्योंकि बैक रैंक है तो इसलिए डायरेक्ट रुक से क्वीन नहीं मार सकते थे, तो रुक ई सिक्स। इसके बाद गेम चला। अब इस, इसमें डिफरेंस क्या है, दोनों साइड से पॉन तो तीन तीन दिख रहे हैं, प्रॉब्लम यह है कि ये राजा तो सेफ है, ये राजा बहुत ज़्यादा एक्सपोज है और वही हार का कारण बना। इसके बाद मैच चला queen B seven, king F six, queen H seven, एक पॉन मर गया, ए फाइव किया उन्होंने, यहाँ पर डूडा ने भी जगह बना ली, किंग ई फाइव आया, बट प्रॉब्लम वही थी राजा ओपन पोजीशन में होना, और काफ़ी देर तक मैच चला इसके बाद, और धीरे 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 जो है वो पॉन बढ़ना भी जो है वो शुरू कर दिया यहाँ पर डूडा ने, और एक पोजीशन यहाँ पर आई, मतलब ये तो साठ बासठ चालें हुई हैं, तो धीरे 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 प्रोग्रेस करते जा रहे थे क्योंकि उनको कोई समस्या यहाँ पर थी नहीं। और फाइनली जो है यहाँ पर आई थिंक सेवेंटी मूव के आसपास ये क्लियर हो गया था। जैसे ये ये पोजीशन आई यहाँ पर बहुत सोच समझ के जो है डूडा ने क्वीन एक्सचेंज ऑफर किया, सॉरी मैग्नस कार्लसन ने क्वीन एक्सचेंज ऑफर किया और कोई ऑप्शन उनको नज़र नहीं आ रहा था, तो एक्सचेंज हुआ क्वीन। और उसके बाद ये जो रुक एंड गेम आया इसमें मैग्नस कार्लसन को जो है कोई चांस नहीं दिया और डूडा ने, और अपने दम पर धीरे धीरे मोहरों को इम्प्रूव करते हुए किंग को ज़्यादा जगह नहीं दी, किंग अपने रुक को इम्प्रूव करते चले गए और फाइनली जो है अट्ठासी चाल में जा कर के जो है उन्होंने मैच जो है जीत लिया। लेकिन इस पूरे मैच की हाईलाइट थी मूव नंबर जो थर्टी एट के बाद जो सीक्वेंस हुआ उसके बाद ही जो है सब कुछ वहाँ पर बदला, किंग डी सेवन के बाद, और मेन मूव जब आई यहाँ पर queen B three, move number हम देख सकते हैं बयालीसवीं, इसने जो है सारा खेल जो है वो डूडा के पक्ष में कर दिया। तो कभी-कभी क्या होता है कि आ, एक इंटरमीडिएट मूव, एक डिस्कवर्ड चेक जो है वो पूरा गेम आपसे छीन सकती है, जैसा कि मैग्नस कार्लसन के साथ हुआ। तो आपको हमेशा चेक को लेकर के बहुत ज़्यादा सावधानी बरतनी चाहिए कि अपोनेंट के पीसेस कहाँ से कब से आकर के आपको चेक दे सकते हैं। अगर आप ये देख सकते हैं तो आप बहुत सारी थ्रेट से जो है ऑटोमेटिकली जो है बच सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए chess base India. Chess base India के लिए मैं niklesh jain, जय हिंद।